हेलो एवरीवन, आप लोग का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो पर। दोस्तों, मैं कुछ दिन पहले आप लोग को बताया था, अपडेट दिया था India's Best Dancer के बारे में। India's Best Dancer का ऑडिशन निकल गया है, Ground Audition कहाँ कहाँ पे होगा चलिए मैं आप लोग को तुरंत बता देता हूँ। दोस्तों, अगर आप लोग सिंगर, अगर आप लोग डांसर बनना चाहते हैं तो आप लोग का बहुत ही गुड अपॉर्चुनिटी है अभी गाइज, इसलिए आप लोग इसको मत छोड़िए, आप लोग ऑडिशन दीजिए। कहाँ कहाँ ऑडिशन होने वाले हैं चलिए मैं यहाँ पे आप लोगों को क्लियरली बताता हूँ। इसमें Ground Audition होने वाला है, इसमें जाके आप लोग को ऑडिशन देना पड़ेगा। तो इसका जो ऑडिशन है नाइनटीन जनवरी को है, नाइनटीन्थ जनवरी को होने वाला है Kolkata में। Kolkata में जाके आप लोग यहाँ पे ऑडिशन दे सकते हैं। एड्रेस चलिए मैं आप लोग को तुरंत बता देता हूँ। इसका जो Kolkata का एड्रेस है Suresh Neta Netia centre of excellence for leadership, इस तरह का नाम है, इसका एड्रेस है। उसके बाद डी, इसका जो एड्रेस है DC thirty six sector one Salt Lake City. Salt Lake में हम लोग भी ऑडिशन दे चुके थे, इंडियन आइडल में जा, मैं गया था, वहाँ पे मैं ऑडिशन दे चुका था। सॉल्ट लेक में आप लोग जाइएगा, behind city centre Kolkata seven triple zero six four. तो आप लोग को स्क्रीन पे देखी दिख रहा होगा कि इस जगह पे Kolkata, इस जगह पे आप लोग स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं या फिर आप लोग लिख के रह सकते हैं। और कहीं पे भी आप लोग जाएंगे तो टेम्पो वाला को ये बोलिएगा तो आप लोग को वहाँ पे छोड़ देगा गाइज। तो अगर आप लोग Kolkata जाना चाहते हैं, ऑडिशन देना चाहते हैं, तब आज हो गया लगभग कितना तारीख है आप लोग कमेंट कीजिएगा, तो मुझे याद नहीं है। तो आज हो गया लगभग गाइज, आज ही आप लोग को अगर जाना है तो आज आप लोग को पता चल रहा है तो आज कल में ही आप लोग टिकट कर लीजिए ट्रेन का। और ट्रेन, ट्रेन का टिकट इसलिए कीजिए क्योंकि आप लोग को रिजर्वेशन मिल जाएगा और आप लोग को नहीं तो खड़े होके जाना पड़ेगा, इसलिए आप लोग को दिक्कत ना हो बोल के आप लोग आप लोग ट्रेन में ट्रेन का टिकट कर लीजिए ताकि आप लोग को सीट मिल जाए। सीट नहीं मिलेगा तो आपको दिक्कत हो जाएगा, आप लोग नहीं जा पाएंगे, इसलिए आप लोग जल्द से जल्द टिकट कर लीजिए। मैं भी इस तरह से टिकट पहले ही कर लिया था। और यहाँ पे दूसरा है Delhi पे, Delhi पे ऑडिशन होने वाला है इक्कीस को। इक्कीस को कहाँ ऑडिशन होने वाला है चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ। Bal Bhavan international school sector twelve Dwarka Dwarka new Delhi double one double zero seven eight, इस जगह पे जो है Delhi में ऑडिशन होने वाला है गाइज। तो इस तरह का जो है दो ऑडिशन जो है India's Best Dancer का निकल चुका है और आप लोग इसमें ऑडिशन दे सकते हैं। जैसे कि मैंने दोनों का ही जो है बता दिया और आप लोग को जो है स्क्रीनशॉट भी आप लोग को मैं दे दिया हूँ। अगर आप लोग लेना चाहते हो तो ले सकते हैं। अगर आप लोग डांसर बनना चाहते हैं, पैशनेट है और India's Best Dancer ये बिल्कुल रियल ऑडिशन है, तो आप लोग जाइए इसमें दीजिए। आप लोग को बेस्ट ऑफ लक गाइज। और भी अगर अपडेट इसका निकलता है तो मैं आप लोग को तुरंत से तुरंत देता रहूँगा, इसलिए इस वीडियो में आप लोग अंत इसलिए इस चैनल पे आप लोग बने रहिएगा दोस्तों। सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि इस तरह के लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। और भी अगर अपडेट्स आएगा तो मैं तुरंत से तुरंत बताता रहूँगा और आप लोग को मैं टिप्स भी दूंगा कि आप लोग जा कैसे जाएंगे वहाँ पे या फिर किस तरह से जाएंगे, जाने के बाद क्या करना पड़ेगा, क्या नहीं करना पड़ेगा, फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा या फिर डांस किस तरह का सिंगिंग सॉन्ग चुनिए, सब कुछ इस वीडियो में आप लोग को मिलने वाला है। इस चैनल पे आप लोग को मिलने वाला है गाइस, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। और वीडियो अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि सर लेटेस्ट अपडेट आप लोग को मिलते रहेगा गाइस। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में।